नमस्कार, एफ एंड ओ कॉलर शो में आपका स्वागत है। मैं हूं रजत।
और मैं हूं डिम्पी कालरा। आज एफ एंड ओ शो में आपके सवालों के जवाब तो देंगे ही, लेकिन आज का जो आप कह सकते हैं प्ले था वो फ्यूचर रिटेल या Future Group के शेयर्स थे और उस पर Future Group के ही चेयरपर्सन Kishore Biyani ने एक्सक्लूसिव बातचीत की है अनुराग से। आइए पहले उसको सुनते हैं।
फ्यूचर कंज्यूमर ने आज यू एस की कंपनी हेन कैलिस्टियल के साथ एक करार किया है। किस तरह का करार है, कितना बड़ा ये करार होगा, इसके बाद कितना इसमें निवेश होगा, इन सब पर बात करने के लिए मेरे साथ है Kishore Biyani जी। सर, सबसे पहले तो हमारे दर्शकों के लिए मैं यही आपसे पूछना चाहूँगा, ये जो आपने करार किया है हेन कैलिस्टियल के साथ, तो इससे कौन कौन से प्रोडक्ट्स आप India में बनाएंगे और किस तरह की रूपरेखा होगी?
I think Hain Celestial एक वर्ल्ड की जानी मानी ऑर्गेनिक और नेचुरल फूड्स की कंपनी है जो तेईस सालों से वर्ल्ड में हेल्दी फूड दे रहे हैं। हमने तीन कैटेगरी ऑफ प्रोडक्ट्स हैं जिन पे इनके साथ में अभी करार किया है। एक तो है कि चिप्स, इनके वेजिटेबल चिप्स होते हैं और नेचुरल एंड ऑर्गेनिक प्रोसेस से ये लोग बनाते हैं और काफ़ी स्वादिष्ट और काफ़ी बिक भी रहे हैं India में भी और काफ़ी I think चालीस कंट्रियों में वर्ल्ड में बिकते हैं ये। दूसरा प्रोडक्ट हम लोग करने जा रहे हैं baby foods. I think India में ऑर्गेनिक और नेचुरल बेबी फूड्स में स्नैकिंग के लिए, बेबी के लिए zero to twenty four months के लिए प्रोडक्ट ये बनाने जा रहे हैं। तीसरा प्रोडक्ट, India में आज नॉन डेयरी प्रोडक्ट्स अवेलेबल नहीं है। दूध जैसे सोया मिल्क हुआ, राइस मिल्क हुआ, ओट्स मिल्क हुआ, आलमंड मिल्क है, तो ये सब प्रोडक्ट हम लोग बना रहे हैं। तो तीन प्रोडक्ट्स में, तीन कैटेगरी में हम लोग जा रहे हैं उनके साथ में।
यस सर। और सर, इसके जो आप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स लगेंगे वो कितने प्लांट्स लगेंगे, उसमें किस किस तरह का इन्वेस्टमेंट होगा, कितने बड़े वो प्रोजेक्ट्स होंगे?
I think ये एक बहुत बड़ा समझौता, बहुत बड़ा टाइप है कि अल्टीमेटली हमारे को तीनों प्रोडक्ट करने हैं, इनकी मैन्युफैक्चरिंग India में लगानी है। पहली मैन्युफैक्चरिंग हम लोग चिप्स की लगा रहे हैं ऑलरेडी, दिसंबर तक India में प्रोडक्शन चालू हो जाएगा। उसके बाद हम लोग बेबी फूड्स को पूरा स्टडी करें, because India में रेगुलेटेड है बेबी फूड्स, तो उनको समझ के उसके ऊपर जो प्रोडक्ट बनाने है उसकी टेस्टिंग, और ऑलरेडी हम लोगों ने इसके प्रोडक्ट डेवलपमेंट पे काम चालू किया है। और मैं समझता हूँ मिल्क भी प्रोडक्ट फिलहाल हम लोग यू के से इंपोर्ट करेंगे, उसके बाद धीरे धीरे एक एक प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे, India में बनाएंगे हम।
सर, तो सारी जो संकेत मिल रहे हैं कि आप फूड कैटेगरी में काफ़ी रैपिडली एक्सपेंड करने वाले आने वाले दिनों में।
I think food एक ऐसी कैटेगरी है जो कि India में लोग, India के वर्ल्ड में सभी लोग चार पांच बार दिन में खाते हैं और एक्सपेरिमेंट भी कर रहे हैं इंडियन लोग, काफ़ी कुछ नई चीज़ों की कल्पना भी कर रहे हैं। और but food is also equal to health in any society, और हेल्दियर फूड भी ज़रूरी। जब हम लोग कंज्यूम करने लगे हैं तो अब चर्चा भी होने लगी है कि क्या आज जो खाना खा रहे हैं हेल्दी है या नहीं है।
यस सर, अगर आप
तो कंपनी के विस्तार की भी योजना है, कुछ रिस्ट्रक्चरिंग की भी योजना है। सुबह भी हमने आपको जानकारी दी थी कि अपने स्पेशलिटी बिजनेस से बाहर आना चाहते हैं, जिसमें होम टाउन का बिजनेस है, चार सौ करोड़ रुपए वहां से भी जुटा सकते हैं। अब कंपनी की ये मानना है कि कुछ डेयरी प्रोडक्ट्स के साथ भी और उतरना चाहेंगे और उसको लेकर भी वो बड़े करार के साथ कर रहे हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट खबर फ्यूचर रिटेल ग्रुप को लेकर। और एक बात ध्यान रखें कि जी एस टी को लेकर जो बयान आ रहे हैं, ठीक उससे पहले वैसे भी हमको पता था कि रिटेल सेक्टर में कहीं ना कहीं हो सकता है कुछ खबरें ज़रूर आएँ और खबरें पुष्ट होती हुई दिख रही हैं, चाहे मर्जर एंड एक्विजिशंस को लेकर होती हो या फिर कंपनी की अपनी स्ट्रेटजी, अपनी रिस्ट्रक्चरिंग को लेकर हो। उसमें फ्यूचर रिटेल सबसे ऊपर है क्योंकि सबसे बड़ा प्लेयर है रिटेल का, इसलिए डेयरी प्रोडक्ट बिजनेस के अंदर ये उतरना चाहेगा और अपने स्पेशलिटी कुछ बिजनेस के अंदर ये हिस्सेदारी को बेचना चाहता है। इसका कंबाइंड इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है
Even dairy products, non dairy dairy products, baby जो है केयर केयर में उतरना चाहते तो
केयर में, क्योंकि रेगुलेटेड है उसके अंदर थोड़ा सा उन्होंने भी कहा कि समझ के उतरने की इस समय ज़रूरत है, क्योंकि रेगुलेटेड है India के अंदर एक्चुअली डेयरी प्रोडक्ट्स।
राइट। लेकिन आज मार्केट्स पे अप्रोच बिल्कुल ट्रेडर्स की कॉशियस है, एक रेंज बाउंड मूवमेंट देखने को मिल रही है। और इनफैक्ट यहाँ पर आज के सत्र में अगर देखा जाए तो कॉल और पुट दोनों ही साइड पे अगर आप देखेंगे ओपन इंटरेस्ट बढ़ा है, प्रीमियम श्रिंक हुए हैं, यानी कि कंप्लीटली डायरेक्शनलेस मार्केट है। हालांकि Buy सब पिछले एक घंटे में थोड़ा नेगेटिव हो गया, लेकिन मेटल टायर शेयर्स यहाँ पर पकड़ मजबूत है। ओएमसीज, एनर्जी स्टॉक्स ये टूट रहे हैं आज की मार्केट पे जो दबाव डाले हुए। चंदन तापड़िया साहब मेरे साथ मौजूद हैं। आप चंदन, शुक्रिया अपना समय Zee Business को देने के लिए। मार्केट्स पे अप्रोच बताएं सर।
जी रजत, देखें बाजार में पिछले दो दिनों से थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग डिक्लाइन आई है, बट ओवरऑल यहाँ पर ट्रेंड अभी भी इंटैक्ट है। देखें इस सीरीज में लगभग सेवेंटी थ्री परसेंट का रोल ओवर हुआ था, बट रोल कोस्ट काफ़ी कम थी। ओवरऑल मार्केट का स्ट्रक्चर देखें तो लगभग इस पूरे महीने में three point seven four percent के आसपास की रैली बाजार देख चुका है। एटी नाइन एटी टू का इसने fresh fifty two weeks high बनाया, बट नाइन थाउजेंड का जो साइकोलॉजिकल बैरियर है उसको पार नहीं कर पाया और उसकी वजह से ही थोड़ा बहुत यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग डिक्लाइन आई है। मेरा मानना है कि एटी एट ट्वेंटी एक इमीडिएट सपोर्ट रहेगा, जब तक वो सपोर्ट Hold करता है तब तक ट्रेडर्स Buy ऑन डिक्लाइन की रणनीति अपना सकते हैं, बट अग्रेसिव मूव तभी स्टार्ट होगा जब एटी नाइन फिफ्टी के ऊपर बाजार Hold करने लगे।
ठीक है, एटी नाइन फिफ्टी को बाजार को ऊपर आना होगा। आज हमने सुबह ही आपको बताया था कि आज आपको बोर कर देगा Nifty और Sensex. आप कुल मिला के दिन भर का मूव देख लीजिए, Sensex में अभी सिर्फ सत्तर पॉइंट का स्विंग है, पैंतीस पॉइंट की बढ़त है, तीस हज़ार के आसपास का इंडेक्स है, लेकिन सिर्फ पैंतीस पॉइंट चल रहा है। तो परसेंटेज में आप खुद ही कैलकुलेट कीजिए बाजार कितना बोरिंग है आज इंडेक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन हाँ, स्टॉक्स चल रहे हैं। अभी यूरोपियन बाजार खुला है और यूरोपियन बाजार ज़्यादातर इस समय बढ़त के साथ ही खुला है, लेकिन आज ध्यान रखना होगा ग्लोबल इवेंट्स पे भी, क्योंकि यूरोपियन मार्केट्स की जो रिदम है वो काफ़ी हद तक हमारी क्लोजिंग डिसाइड करेगी। और कल जब यू एस मार्केट्स आपकी ओपनिंग हम देखेंगे, कल उसमें जो बयान आएंगे वो कल हमारी ओपनिंग को डिसाइड करेगा। तो इसलिए आज यूरोपियन बाजार क्लोजिंग को और कल यू एस मार्केट ओपनिंग को काफ़ी हद तक डिसाइड करने का काम कर सकता है। इसलिए ग्लोबल संकेत आप क्लोजली ट्रैक करिएगा जी के अंदर, और आपको हम लगातार इसके बारे में विश्लेषण करके बताते रहेंगे। इस बीच एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, प्रदीप हैं अजमेर से, अपना सवाल पूछने के लिए। प्रदीप जी नमस्ते, अपना सवाल पूछें आप।
नमस्कार सर। सर मैंने ग्रासिम का एक नोट लिया हुआ है एक हजार तेईस रुपये पचास पैसे का, आज ही खरीदा है सर।
ठीक है,
और एक औरोबिंदा फार्मा का लिया हुआ sir note six eighty five twenty का सर।
अच्छा ठीक है, ठीक है। दो सौ नब्बे का आपका एम एंड एम फाइनेंशियल है कि अरबिंदो फार्मा है?
नहीं नहीं, Aurobindo pharma sir, Aurobindo pharma
Aurobindo pharma है ना, ठीक है। एक बार मेरे को रेट और बता दीजिए अरबिंदो फार्मा का वापस।
six eighty five twenty sir, आज ही लिया उसको।
ठीक है, एक अरबिंदो फार्मा आज ही लिया और ग्रासिम आपकी पोजीशन हज़ार के ऊपर की पड़ी हुई है। ग्रासिम में थोड़ा लॉस है, लेकिन अच्छी खबर सुबह आई थी चंदन कि एम एस सी आई इंडेक्स के अंदर है। अभी तो शेयर टूटा है करीब दो से ढाई परसेंट, क्योंकि इंडेक्स के अंदर शामिल है, फ्यूचर का भी कॉन्ट्रैक्ट है, शायद कवरिंग आ सकती है। आपका टेंटेटिव व्यू क्या है? एक तो ग्रासिम पे क्योंकि हज़ार के ऊपर की खरीद थोड़ी महंगी पड़ रही है, और दूसरा अरबिंदो फार्मा पे।
जी हाँ, सबसे पहले यहाँ पे आ, मैं फार्मा सेक्टर की बात करूँ तो लुपिन और ओरो फार्मा दो के ऐसे काउंटर है जहाँ पे थोड़ी सी बॉटम प्रोसेस देखने को मिली है। ओरो फार्मा मेरे हिसाब से इमीडिएट इसने एक double bottom formation kind of बनाया है और काफ़ी दिनों की वीकनेस के बाद इसने एक नेगेटिव पैटर्न को निगेट किया है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे थोड़ी सी अपमूव एक्सटेंड हो सकता है। ओरो फार्मा इमीडिएट ट्रेडिंग लेवल्स को देखें तो मेरा मानना है कि लगभग सेवन टेन सेवन ट्वेंटी तक का मूवमेंट बना सकता है। स्टॉक अपने आप को फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के आसपास कायम कर रहा है और उसके ऊपर निकलते एक फॉलोअप और शॉर्ट कवरिंग मूवमेंट स्टार्ट हो सकता है। दूसरा जो आपने ग्रासिम की बात की, स्टॉक देखिए पिछले आ, तीन चार वीक में अच्छा खासा परफॉर्म किया, बट ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग आ रही है। तो मेरे हिसाब से ये डिक्लाइन थोड़ा सा कंटिन्यू रह सकता है। नाइन सिक्सटी इसका सपोर्ट रहेगा, जहां वापस शायद इसको सपोर्ट बेस्ड बाइंग मिल जाए।
चलिए इसी बीच आशीष कुमार जी हमारे साथ अब मौजूद हैं, माफ कीजिएगा कौशिक जी हमारे साथ मौजूद हैं। कौशिक जी नमस्कार, स्वागत है। पूछिए सर, क्या पूछना चाहते हैं?
हाँ
हाँ कौशिक जी पूछिए अपना सवाल।
सर, मेरे पास गेल है पाँच सौ चालीस रुपया का भाव पे, पाँच सौ चालीस का कॉल ऑप्शन,
गेल का जी, राइट सर, पाँच सौ चालीस का बस एक भाव बताया दीजिए, नौ रुपये में खरीदा आपने? चल हाँ जी सर, कितने नौ नौ रुपये के भाव में खरीदा है क्या?
पाँच सौ चालीस का कॉल ऑप्शन सर, पाँच सौ चालीस का कॉल ऑप्शन। हाँ सर।
अच्छा ठीक है। चंदन क्या किया जाए, गेल पे थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग हो गई सर, लेकिन पाँच सौ चालीस नौ रुपये की खरीद है, आउट ऑफ the money है, अभी फिलहाल छह रुपये पे ट्रेड कर रही है, क्या किया जाए?
जी देखिए रजत, गेल काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा था और इनफेक्ट पिछली तीन सीरीज में लगातार यहाँ पे आउट परफॉर्मेंस देखने को मिले थे। High top high bottom formation मिला था, फोर सिक्सटी फोर सेवेंटी के आसपास अच्छे खासे बेस बना के वहाँ से अपमूव दिखाई दिया, बट यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग डिक्लाइन बन रही है पिछले तीन चार दिनों से। तो मेरे हिसाब से इन्होंने जो out of the money call लिया है थोड़ा सा जरूर वो नुकसान में है, बट मेरा मानना है कि स्टॉक थोड़ा सा कंसोलिडेट हो होके फिर वापस बाउंस बैक दिखाएगा। नीचे में इस काउंटर को लगभग four ninety eight five hundred के आसपास मल्टीपल सपोर्ट है और एक बार पाँच सौ बीस बाईस तक जाने की क्षमता यहाँ पे बन सकता है। तो मेरे हिसाब से आप इस पोजीशन में बना सकते हो। हालांकि आपने काफ़ी out of the money option ली है, बट फिर भी चांसेज है कि एक बार आपके बाइंग प्राइस पे स्टॉक ये ऑप्शन है वो ट्रेड करते हुए नजर आए।
हम्म।